Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone. Welcome back to Biology with Hamza Ramzan. Let's talk about the digest- digestive process in small intestine. Stomach से जो काइम होगा, जो एसिडिक फूड होगा, वो आगे पाइलोरिक स्फिंक्टर के ज़रिए मूव करके जाएगा स्मॉल intestine के पहले पार्ट में, जिसको हम लोग ड्यूडिनम का नाम देते हैं। अब दो अलग अलग intestine है इंसानों के अंदर, एक स्मॉल intestine है, दूसरी लार्ज intestine है, लेकिन ये स्मॉल और लार्ज अपने साइज़ या लेंथ की बेस पे नहीं है, बल्कि अपने डायामीटर की बेस पे है। जो स्मॉल intestine है इसका डायामीटर छोटा होता है as compare to the large intestine, that's why इसको स्मॉल intestine बोला जाता है। स्मॉल intestine के तीन पार्ट्स होते हैं। सबसे पहला पार्ट है ड्यूडिनम, दूसरा जिजुनम और तीसरा इलियम है। जो ड्यूडिनम है ये तकरीबन 20 टू 25 सेंटीमीटर लॉन्ग होता है और अगर आप कंप्लीट जो लेंथ है उसको देखें आपके पास ये तकरीबन आप ये कहने कि निगलेक्टेबल है। जो स्मॉल intestine की लेंथ होती है उसमें इसका इतना ज़्यादा रोल नहीं होता, लेकिन ड्यूडिनम इंपॉर्टेंट होता है फॉर सम सिक्रीशंस, क्योंकि स्टमक से जो फूड आ रहा है उस फूड के अंदर एच सी एल मिक्स हुआ है तो कायम जो होगा वो एसिडिक होगा। ड्यूडिनम जो होता है, ड्यूडिनम की दीवारें अल्कलाइन होती हैं। जैसे ही एसिडिक फूड आके ड्यूडिनम की दीवारों को टच करता है, इससे एक हार्मोन निकलता है जिसका नाम है सिक्रीटिन। सिक्रीटिन जो है वो एक्सेसरी ग्लैंड्स जो हमारे डाइजेस्टिव ट्रैक्ट के साथ मौजूद होते हैं, जिसमें पैंक्रियाज और लीवर शामिल हैं, उनके पास जाता है और ड्यूडिनल सेल से भी कहता है कुछ सिक्रीशंस को प्रोड्यूस करने के लिए। लेकिन मेनली सिक्रीटिन का ये काम होता है कि इसने पैंक्रियाज और लीवर से उनकी सिक्रीशंस को रिलीज करवाना है। तो पैंक्रियाज क्या चीज़ प्रोड्यूस करता है? पैंक्रियाज एक अच्छा खासा बड़ा ग्लैंड होता है जो कि एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन दोनों का काम करता है। यहाँ पे गट के अंदर इसका काम जो है वो एक्सोक्राइन ग्लैंड के तौर पर है। पैंक्रियाज ने पैंक्रियाटिक जूस प्रोड्यूस करना है। इस पैंक्रियाटिक जूस को उसने पैंक्रियाटिक डक्ट के जरिए हमारी स्मॉल intestine के पास भेजना है, ठीक है। वो पैंक्रियाटिक डक्ट को यूज़ करेगा, दैट इज वाई क्योंकि वो डक्ट यूज़ कर रहा है तो वो एक्सोक्राइन ग्लैंड कहलाएगा। इस पैंक्रियाटिक जूस के अंदर वो तमाम एंजाइम्स, प्रिंसिपल एंजाइम्स मौजूद होते हैं जो कि फूड को डाइजेस्ट करने के लिए रिक्वायर्ड हैं। जैसे कार्बोहाइड्रेट को डाइजेस्ट करने के लिए पैंक्रियाटिक अमाइलेज, प्रोटीन्स को डाइजेस्ट करने के लिए ट्रिप्सिन जो कि ट्रिप्सिनोजिन की फॉर्म में प्रोड्यूस होगा, ये भी इनएक्टिव फॉर्म में प्रोड्यूस होता है, और फैट्स को डाइजेस्ट करने के लिए लाइपेज एंजाइम जो है इनमें मौजूद होते हैं। जो पेप्सिन की तरह ट्रिप्सिन है, इसको भी ट्रिप्सिनोजिन की फॉर्म में प्रोड्यूस किया जाता है, लेकिन ट्रिप्सिनोजिन जो है उसको कन्वर्ट करना ट्रिप्सिन में ये अपने आप कन्वर्ट नहीं होगा, पीएच की बेस पे कन्वर्ट नहीं होगा, बल्कि एंटीरोकाइनेज एंजाइम इसे ट्रिप्सिन में कन्वर्ट करेगा। And this is important for MCQs.
ठीक है। पैंक्रियाट पैंक्रियाज ने अपनी जो सिक्रीशंस ऑफ पैंक्रियाटिक डक्ट के जरिए भेज देनी है गट को। इसके बाद लिवर आता है। लिवर एक काफ़ी बड़ा ग्लैंड है। लिवर ने जो चीज़ प्रोड्यूस करनी है, लिवर ने बाइल प्रोड्यूस करना है और उसने बाइल डक्ट के ज़रिए पहले उसने गाल ब्लैडर में स्टोर करना है और फिर बाइल डक्ट के ज़रिए उसे भेज देना है हमारी गट के अंदर, हमारी स्मॉल Intestine के अंदर। जो बाइल है, बाइल के बारे में एमसीक्यूज पूछे जाते हैं कि इसका कलर क्या है। बाइल कलर में तो ग्रीन होता है, लेकिन इसमें किसी किस्म का कोई एंजाइम नहीं होता जो कि डाइजेशन में हेल्प करेगा। बाइल का काम होता है, बाइल में बाइल पिगमेंट्स और कुछ सॉल्ट्स मौजूद होते हैं। ये जो बाइल पिगमेंट प्रोड्यूस हुए हैं ये हीमोग्लोबिन की ब्रेकडाउन से प्रोड्यूस हुए हैं। जो बाइल के अंदर सॉल्ट्स होते हैं उन्होंने फैट को इमल्सिफाई करना है, क्योंकि फैट जो होता है वो हाइड्रोफोबिक है ऑब्वियसली, लेकिन लाइपेज एंजाइम हाइड्रोफिलिक है, वो पानी के अंदर मौजूद होता है। तो लाइपेज अगर पानी के अंदर मौजूद है, फैट पानी से बाहर मौजूद है, तो वो किस तरह से एक्ट करेगा, वो किस तरह से फैट को डाइजेस्ट करेगा। जो बाइल के सॉल्ट्स होते हैं वो फैट के छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स बनाते हैं, उसको चारों साइड से कवर करके पानी के अंदर लेकर आते हैं और वहाँ पर जो लाइपेज एंजाइम होता है उसको डाइजेस्ट करते हैं। अगर बाइल पिगमेंट्स को आ, हमारी डाइजेस्टिव ट्रैक में भेज के उसको बॉडी से बाहर तो निकाला जाता है, अगर ये चीज़ प्रिवेंट हो जाए, उनको ना निकलने दिया जाए, तो बाइल पिगमेंट्स होते हैं वो हमारे ब्लड के अंदर आते हैं एंड दे कॉज जॉइंडिस, जो कि फिर आंखों के अंदर वो जो पीलापन आना शुरू हो जाएगा, स्किन पीली होना शुरू हो जाएगी, they cause jaundice like that. इसके अलावा गॉल ब्लैडर के अंदर कोलेस्ट्रॉल भी जमा होता है और अगर कोलेस्ट्रॉल को रिमूव ना किया जाए, अगर कोलेस्ट्रॉल की बहुत बड़ी अमाउंट है वो इंटेक की जा रही है, उसको रिमूव नहीं होने दिया जा रहा, तो वो अक्यूमुलेट होता रहेगा और at the end gall stones produce करने का बाइस बनेगा। लिवर के बारे में एक और एमसीक्यूज है कि वो कौन सा ऐसा ऑर्गन है जो कि टॉक्सिक सब्सटेंस को डिटॉक्सीफाई करेगा, तो वो भी डिटॉक्सिफिकेशन भी लिवर नहीं करनी होती है। आगे जो स्मॉल Intestine के अंदर जितनी भी मेन डाइजेशन वगैरह होती है, अगर कोई भी ड्यूडेनम से फूड का पार्टिकल निकल जाता है जिसने डाइजेशन नहीं की, डाइजेशन जिसकी नहीं हुई, तो वो जीजुनम के अंदर जाके डाइजेस्ट होना शुरू हो जाएगा। जीजुनम जो है वो सेकंड पोर्शन है स्मॉल Intestine का, जो कि 2.4 मीटर लॉन्ग होता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओवरऑल स्मॉल Intestine को देखा जाए तो 40% जीजुनम है और 60% इलियम है। कोई भी फूड अगर एस्केप कर जाता है ड्यूडेनम से, तो यहाँ पर ये जो एंजाइम्स मौजूद होते हैं, ये तमाम एंजाइम्स उनको डाइजेस्ट करना शुरू कर देते हैं। अब ये जो सारे के सारे एंजाइम्स हैं, इनके सबस्ट्रेट और इनके प्रोडक्ट इंपॉर्टेंट हैं। अमीनो पेप्टाइडेज जो होगा, क्योंकि पेप्सिन ने पहले ही प्रोटीन्स को पॉलीपेप्टाइड्स में कन्वर्ट कर दिया है, तो अमीनो पेप्टाइडेज जो होगा वो पॉलीपेप्टाइड्स को डाईपेप्टाइड में कन्वर्ट करेगा। अब इसका जो प्रोडक्ट है डाईपेप्टाइड, वो इरिप्सिन के लिए एक सबस्ट्रेट होगा। इरिप्सिन ने डाईपेप्टाइड को अमीनो एसिड्स में कन्वर्ट करना है। लाइपेज जो होगा वो फैट्स को या लिपिड्स को डाइजेस्ट करके फैटी एसिड्स और ग्लिसरॉल में कन्वर्ट करेगा। माल्टेज ने माल्टोज को डाइजेस्ट करना है, ग्लूकोज बनाना है। लैक्टेज ने लैक्टोज शुगर जो होती है, जो मिल्क शुगर होती है, उसको डाइजेस्ट करके ग्लूकोज और गैलेक्टोज में कन्वर्ट करना है। तो ये जो एंजाइम्स इनके सबस्ट्रेट और इनके प्रोडक्ट्स हैं, ये एमसीक्यूज के लिए इंपॉर्टेंट हैं।
अब अगर हम बात करते हैं कि एब्जॉर्प्शन जो है, तकरीबन सारी की सारी जो एब्जॉर्प्शन होती है वो इलियम के अंदर होती है। इलियम जो होता है ये हमारे पास डाइजेस्टिव सिस्टम का लास्ट जो स्मॉल intestine का लास्ट पार्ट है, इसमें हमारे पास बहुत सी फिंगर लाइक आउट ग्रोथ्स होती है। जैसे आप लोगों ने माइटोकॉन्ड्रिया में पढ़ा था कि फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस उसके अंदर भी बनी होती हैं और उन फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस का बेसिकली फंक्शन ये होता है कि उन्होंने सरफेस एरिया इंक्रीज करना है। यहाँ पर भी फिंगर लाइक आउटग्रोथ्स हैं, उनको विलाई कहा जाता है और विलाई ने भी सरफेस एरिया इंक्रीज करना है ताकि एब्जॉर्प्शन के लिए ज़्यादा एरिया मौजूद हो, ज़्यादा से ज़्यादा एब्जॉर्प्शन हो सके। तो that is why there are villi present in the small intestine. हर एक विलस जो होता है उसमें ब्लड सप्लाई जो होती है, ब्लड कैपिलरीज की अच्छी खासी सप्लाई मौजूद होती है और लिम्फेटिक सिस्टम की एक डक्ट मौजूद होती है जिसे लैक्टियल कहा जाता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि विलाई के अंदर अगर आपको यहाँ पे देखने में थोड़ा सा इशू आ रहा हो तो दरमियान में यहाँ पे एक डक्ट होती है जो कि लिम्फेटिक सिस्टम के साथ जुड़ी हुई होती है, इसको लैक्टियल कहते हैं। यहाँ पे डाइजेस्टिव ट्रैक के अंदर इसका ये काम होता है कि इसने मेनली फैट को एब्जॉर्ब करके लेके जाना है, उसे लिपोप्रोटीन में कन्वर्ट करना है और फिर ब्लड प्लाज्मा में मौजूद एंजाइम इसको डाइजेस्ट करेंगे। तो विलाई के अंदर, विलस के अंदर ब्लड कैपिलरीज और लैक्टियल मौजूद होते हैं। जो विलस हैं इनके ऊपर अगर आप गौर करें, ये जो आपको छोटे छोटे सेल नज़र आ रहे हैं, these are epithelial cells of each villus और इन एपिथेलियल सेल्स के ऊपर बहुत छोटी छोटी मजीद प्रोजेक्शंस होती हैं which are known as microvilli और इन्होंने भी सरफेस एरिया को इंक्रीज करने में हेल्प करनी है। तो जितना सरफेस एरिया मैक्सिमम इंक्रीज हो सकता है उतना सरफेस एरिया किया इंक्रीज किया जाता है ताकि एब्जॉर्प्शन जो है उसे बेहतर बनाया जा सके। जितनी भी सिंपल शुगर्स होंगी, जितने भी अमीनो एसिड्स हैं जो कि पीछे डाइजेस्ट हो चुके हैं, वो इजीली डिफ्यूज़ होके विलाई के अंदर आ जाएंगे या एक्टिव ट्रांसपोर्ट के ज़रिए उनको अपटेक कर लिया जाएगा। जो मेन चीज़ है, जो अंडरस्टैंड करने वाली चीज़ है, वो है फैटी एसिड्स की। फैटी एसिड्स जो होते हैं, आ, कुछ कुछ फैटी एसिड्स जो है यहाँ पे ब्लड कैपिलरीज एब्जॉर्ब कर लेती हैं डायरेक्टली, लेकिन जो रिमेनिंग फैटी एसिड्स होते हैं वो विलाई के एपिथेलियल सेल्स टेकअप करते हैं और उन फैटी एसिड्स को फैट में कन्वर्ट करते हैं विलाई के अंदर, इन एपिथेलियल सेल्स के अंदर। यहाँ से ये जो फैट के मॉलिक्यूल, यहाँ पे फैट के मॉलिक्यूल्स बनेंगे, वो फैट के मॉलिक्यूल जाएंगे लैक्टियल में। लैक्टियल में उनको प्रोटीन के साथ मिलाकर लिपोप्रोटीन या लिम्फेटिक सिस्टम में उनको प्रोटीन के साथ मिलाकर लिपोप्रोटीन बनाया जाएगा। Lipoprotein then are transfer to the blood. जब uh, जब हमारे पास पूरे का पूरा लिम्फ जो है वो थोरेसिक डक्ट के अंदर ला कर ब्लड के अंदर डाला जाता है तो ब्लड के अंदर जो लिपोप्रोटीन्स है उनको uh, डाल दिया जाता है, उनको ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। ब्लड प्लाज्मा में मौजूद एंजाइम्स फिर उनको डाइजेस्ट करते हैं और डाइजेस्ट करके सेल्स के लिए उनको इस काबिल बनाते हैं कि सेल उनको एब्जॉर्ब कर सकें और उनको रेस्पिरेशन में यूज़ कर सकें। तो that is how fatty acids are absorbed in the blood.
अगर इनके एमसीक्यूज की बात की जाए तो in the wall of alimentary canal sequence from out to inner is inner side is सबसे बाहर तो एलिमेंट्री कैनाल के अंदर सिरोसा मौजूद होती है। जब इस तरह के एमसीक्यूज आते हैं ना तो आप लोगों ने दो तीन चीज़ें देखनी है। आपने पूरी की पूरी ऑप्शंस को पढ़ने की बजाय ना सबसे सबसे पहले ये देखना है कि आउटसाइड पहले पूछी गई है तो चार में से तीन ऑप्शंस में सिरोसा लिखा हुआ है, सिरोसा आउटसाइड मौजूद होती है, ये वाली ऑप्शन फिर गलत होगी। देन लास्ट ऑप्शन पे जाते हैं, सबसे अंदर म्यूकोसा होती है, पहली ऑप्शन में सब म्यूकोसा, ये गलत होगी, ठीक है, आखिरी दोनों ऑप्शंस के अंदर म्यूकोसा है। तो let's have a look at it. तो सिरोसा के बाद हमारे पास लॉन्गिट्यूडनल मसल होते हैं, बिल्कुल ऐसे होते हैं, फिर सर्कुलर मसल होते हैं, फिर सब म्यूकोसा एंड then mucosa. जो म्यूकोसा और सब म्यूकोसा, बेसिकली म्यूकोसा से पहले वाली जो लेयर आती है दैट इज सब म्यूकोसा, इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होती but it is present there. दूसरे में यहाँ पे सर्कुलर मसल्स जो हैं वो एबसेंट हैं, तो हमारे पास ये जो थर्ड ऑप्शन है this option will be correct. Lactase breaks the lactose into, जो लैक्टोज शुगर होती है वो दो आइसोमर्स के मिलने से बनती है, ग्लूकोज और गैलेक्टोज। तो जो लैक्टेज होगा वो लैक्टोज को ग्लूकोज में और गैलेक्टोज के अंदर uh, जो है वो कन्वर्ट करेगा। Maltose on the other hand, जो माल्टोज होती है वो दो ग्लूकोज मोनोमर्स के मिलने से बनती है। तो अगर माल्टेज की बात की जाए तो ग्लूकोज मोनोमर्स बनेंगे और अगर लैक्टेज की बात की जाए तो ग्लूकोज एंड गैलेक्टोज बनेंगे। Final digestion of food stuff and absorption of digested food occurs at, तो हमारे पास जो डाइजेशन और एब्जॉर्प्शन है स्मॉल intestine के लास्ट पार्ट्स में की जाती है। देन जो वेस्ट मटेरियल होता है वो लार्ज intestine में चला जाता है। यहाँ पे लार्ज intestine में विटामिन के भी प्रोड्यूस होता है और बाकी इस यहाँ पे वेस्ट मटेरियल को स्टोर किया जाता है, रेक्टम में स्टोर किया जाता है और बाद में बॉडी से बाहर निकाल दिया जाता है। Which of the following carries the lipoprotein from digestive tract? हम लोगों ने भी बात की थी कि विलाई जो होते हैं उनके एपिथेलियल सेल्स ने लिपिड्स को टेकअप करना है, उनको फैटी एसिड्स को टेकअप करके उनको फैट्स में या लिपिड्स में कन्वर्ट करना है, लिपिड को आगे ट्रांसफर कर देना है लैक्टियल को। लैक्टियल के अंदर प्रोटीन के साथ मिलाकर लिपोप्रोटीन्स बनाई जाएंगी और लिपोप्रोटीन्स देन ब्लड को ट्रांसफर की जाएंगी। तो यहाँ पे जो लिम्फेटिक वेसल्स हैं, लैक्टियल्स हैं, lacteals are responsible for this कि लैक्टियल्स ने लिपोप्रोटीन्स को डाइजेस्टिव ट्रैक्ट से लेकर आना है। Fats change into lipoproteins in, जो फैट हैं वो ब्लड वेसल्स के अंदर तो लिपोप्रोटीन में कन्वर्ट नहीं होते, गॉबलेट सेल्स तो वैसे ही म्यूकस प्रोड्यूस करते हैं, वो लैक्टियल्स के अंदर जाकर लिपोप्रोटीन में कन्वर्ट होते हैं। Small intestine is termed small because of its small length नहीं हो सकती, लेंथ इसकी ज़्यादा होती है, सरफेस एरिया भी इसका ज़्यादा होता है, डायामीटर जो है इसका डायामीटर या इसकी जो विड्थ है वो छोटी होती है, that's why it is called small intestine. ये हमने स्टार्ट में बात की थी। Which of the following is an endocrine pair present in digestive canal? अब देखिए हमारे पास एंडोक्राइन ग्लैंड वो वाले ग्लैंड होते हैं जो कि डक्टलेस ग्लैंड्स हैं, ठीक है। एंडोक्राइन पेयर जो कि डाइजेस्टिव ट्रैक में भी मौजूद हो, वो कौन से स्ट्रक्चर्स हैं जो कि एंडोक्राइन ग्लैंड का काम करते हैं और वो डाइजेस्टिव ट्रैक में भी मौजूद हैं। सबसे पहले हमारे पास स्टमक, स्टमक ने एक हार्मोन प्रोड्यूस करना है, उसका नाम है गैस्ट्रिन, ये एंडोक्राइन हार्मोन है। उसके बाद ड्यूडिनम, इसने एक हार्मोन प्रोड्यूस करना है सिक्रेटिन, ये भी एक एंडोक्राइन हार्मोन है। और पैंक्रियाज जो कि एक असेसरी ग्लैंड है, ये हमारे पास इंसुलिन और ग्लूकागोन प्रोड्यूस करता है। तो ये हमारे पास वो ग्लैंड्स हैं जो कि एंडोक्राइन का काम करते हैं, ये हमारे पास डाइजेस्टिव सिस्टम में भी मौजूद होते हैं। तो इनमें से एसोफेगस ने तो कोई चीज़ प्रोड्यूस नहीं करनी, ये तो आंसर गलत हो जाएगा। इलियम ने यहाँ पे हार्मोन प्रोड्यूस नहीं करने, स्टमक एंड ड्यूडिनम, तो ये दोनों हमारे पास वो पेयर है जो कि एंडोक्राइन के तौर पे भी काम करता है। The hormone which increase the secretion of pancreatic juice, pancreatic juice duodenum की सिक्रीशन होती है जो कि सिक्रीटिन है, वो पैंक्रियाटिक जूस को रिलीज करवाने में हेल्प करता है, तो secretin is the answer. Trypsinogen is activated to trypsin by, अब देखिए मैंने आप लोगों को पहले बताया था कि जो पेप्सिनोजन है वो तो पेप्सिन में कन्वर्ट हो जाता है ड्यू टू द पीएच, लेकिन ट्रिप्सिनोजन को ट्रिप्सिन में कन्वर्ट करने के लिए एक एंजाइम रिक्वायर्ड होता है। वो अब यहाँ पे इन चारों में से एंजाइम सिर्फ और सिर्फ एक है, एच सी एल एक एसिड है, म्यूकस एंजाइम नहीं होता, गैस्ट्रिन एक हार्मोन है, एंटीरोकाइनेज एक एंजाइम है। All kinds of absorption takes place in, हमारे पास जो स्मॉल intestine का लास्ट पार्ट है वहाँ पे सारी की सारी एब्जॉर्प्शन जो फूड की होती है उसी जगह पर होती है और उसका नाम इलियम होता है। सिक्रीशन विच लैक्स एंजाइम, जो डाइजेस्टिव ट्रैक के अंदर सिक्रीशंस आ रही हैं, माउथ की सिक्रीशन में भी एंजाइम मौजूद होते हैं, स्टमक की सिक्रीशन में भी एंजाइम मौजूद होते हैं। अगर वो हार्मोन नहीं सिक्रीट कर रहा है, जो आपके पास एंडोक्राइन ग्लैंड का काम नहीं कर रहा, तो उसमें भी बेसिकली एंजाइम मौजूद होते हैं। ड्यूडेनम के अंदर भी एंजाइम मौजूद होते हैं, पैंक्रियाज के अंदर भी एंजाइम मौजूद होते हैं, लेकिन लिवर जो कि बाइल प्रोड्यूस करता है उसमें कोई एंजाइम मौजूद नहीं होता। तो बाइल जो है that is the answer. The emulsification of fat is the role of, fats को इमल्सिफाई करना uh, ताकि उनको डाइजेस्ट किया जा सके, that is the function of bile. All principal component of food can be digested by, pancreas ने वो तमाम हार्मोन प्रोड्यूस करने हैं जो कि सारे प्रिंसिपल कंपोनेंट्स ऑफ फूड को डाइजेस्ट करेगा, तो पैंक्रियाटिक जूस में वो सारे के सारे एंजाइम्स मौजूद होते हैं।